Subscribe button पे क्लिक करके हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद बेल पे क्लिक कर दीजिए हमारा लेटेस्ट वीडियो पहले पाने के लिए।
दोस्तों ये वीडियो के माध्यम से हम हमारी स्टॉक मार्केट की दिग्गज कंपनी रिलायंस स्टॉक के ऊपर technical analysis करने जा रहे हैं। और देखिए दोस्तों, यहाँ पे मैंने रिलायंस स्टॉक का डेली चार्ट ओपन किया है। तो देखिए डेली चार्ट के हिसाब से यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि मैंने 1 डे सिलेक्ट किया है। अगर आप इसका टाइम पीरियड चेंज करना चाहते हो, देखिए इसी लेवल के आसपास जाके आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। अभी मैंने 2 our select किया है, तो देखिए 2 आवर के हिसाब से ये स्टॉक अभी नीचे की तरफ जा रहा है। और दोस्तों बेसिकली मैंने ये 14 जनवरी को इसका एनालिसिस कर रहा हूँ, मतलब अभी मार्केट कंटिन्यू चल रहा है। तो देखिए अभी 11:08 के आसपास हुआ है। और देखिए दोस्तों ये स्टॉक अभी धीरे धीरे नीचे की तरफ जाने के हमको सिग्नल दे रहा है। तो दोस्तों ये स्टॉक का technical analysis करके हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्या ये स्टॉक इसी लेवल से नीचे की तरफ फिसल जाएगा। तो देखिए दोस्तों, अगर आप ये स्टॉक का ओवरऑल चार्ट को देखोगे तो दोस्तों ये स्टॉक कंटिन्यूअस 2 महीना से एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है। और देखिए अगर आप यहाँ पे इसका रेंज को ड्रॉ करोगे, मैंने इसका रेंज को ड्रॉ करके आपको दिखा देता हूँ कि ये स्टॉक कैसे मूवमेंट कर रहा है। तो देखिए ये स्टॉक के लिए जो रेंज आ रहा है ये 1610 रेंज से लेकर 1500 लेवल के अंदर ही मूव कर रहा है। मतलब ये बेसिकली 100 पॉइंट के अंदर ये कंटिन्यूअसली 2 महीना से ट्रेड कर रहा है। तो दोस्तों अगर आप ये स्टॉक पे बहुत बड़ा मुनाफा कमाना चाहते हो, जब ये स्टॉक ये 1500 रेंज को क्रॉस करके नीचे की तरफ आ जाएगा और बेसिकली 2 से 3 दिन इसका नीचे ट्रेड करेगा, तो दोस्तों आप इसी लेवल के आसपास शॉर्ट सेलिंग का पोजीशन बना सकते हो। और देखिए ये बेसिकली मैंने फ्यूचर मार्केट के लिए बता रहा हूँ। अगर आप इस पे इक्विटी मार्केट पे बाय करके होल्ड करके रखना चाहते हो तो देखिए इक्विटी मार्केट के लिए ये स्टॉक जब 1600 लेवल से क्रॉस करके इसके ऊपर की तरफ चला जाएगा और मिनिमम 2 से 3 दिन इसके ऊपर ट्रेड करने लगेगा, तो अभी दोस्तों आप ये स्टॉक पे बाइंग कर सकते हो। और देखिए दोस्तों यहाँ पे ये जो सारे लाइन आपको दिख रहा है दोस्तों, ये सारे पाइवट का लाइन है। और देखिए मैंने यहाँ पे डेली चार्ट ओपन किया है और ये डेली चार्ट के हिसाब से इसका जो पाइवट का लाइन आ रहा है, ये पाइवट लाइन को ये स्टॉक क्रॉस करके ऊपर की तरफ नहीं जा पा रहा है। और देखिए 3 दिनों से ये जो कैंडल स्टिक पैटर्न यहाँ पे फॉर्म किया है दोस्तों, ये जो कैंडल है ये एक स्पिनिंग टॉप टाइप का कैंडल है। स्पिनिंग टॉप मतलब जब मार्केट ऊपर की तरफ जाता है तो ये मार्केट का ट्रेंड को चेंज कर देता है।
तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा था और जब ये स्पिनिंग टॉप टाइप का कैंडल आया, इसी लेवल से मार्केट हमारी अभी नीचे की तरफ जा रहा है। और ये स्पिनिंग टॉप के बाद ये जो लास्ट ट्रेडिंग डे पे जो कैंडल फॉर्म किया था, ये बेसिकली एक इन्वर्टेड हैमर का पैटर्न है। मतलब इन्वर्टेड हैमर पैटर्न भी मार्केट को नीचे जाने के लिए सिग्नल देता है। और देखिए अगर आप ये 3 दिन का कैंडलस्टिक पैटर्न को लेते हो तो दोस्तों ये 3 दिन का कैंडलस्टिक पैटर्न के हिसाब से ये बियरिश इवनिंग स्टार का पैटर्न फॉर्म कर रहा है। तो देखिए बियरिश इवनिंग स्टार का पैटर्न जो होता है वो मार्केट को नीचे जाने के लिए सिग्नल देता है। और देखिए आज ये जो कैंडलस्टिक पैटर्न ये बना रहा है, ये बेसिकली एक इन्वर्टेड हैमर टाइप का पैटर्न फॉर्म कर रहा है, जो कि मार्केट को या इस स्टॉक को नीचे जाने के लिए सिग्नल देता है। तो दोस्तों अगर ये स्टॉक इसी लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो दोस्तों हमारा जो टारगेट रहेगा ये 1500 लेवल के आसपास, इसी लेवल के आसपास हमारी टारगेट रहेगा। तो दोस्तों हमारा ये जो टारगेट रहेगा ये बेसिकली एक हफ्ते के अंदर ये टारगेट अचीव हो जाना चाहिए। लेकिन अगर आप ये रिलायंस स्टॉक के ऊपर सेफ एंट्री चाहते हो, मतलब गारंटेड प्रॉफिट चाहते हो, तो देखिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, जब ये स्टॉक ये 1500 लेवल को क्रॉस करके नीचे की तरफ जाएगा तो दोस्तों आपकी जो टारगेट होगा, मैंने 10 से 15 दिन का टारगेट आपको बता देता हूँ। ये जो टारगेट आ रहा है 1425 लेवल के आसपास, मतलब इसी लेवल से लगभग 70-75 पॉइंट ये स्टॉक नीचे की तरफ जा सकता है। अगर दोस्तों एक बार ये स्टॉक इसी लेवल के आसपास आ गया और इसी लेवल से प्रॉपर बाइंग का सिग्नल दे दिया, तभी दोस्तों आप इस स्टॉक के ऊपर बाइंग कर सकते हो। लेकिन अगर आप शॉर्ट सेलिंग का पोजीशन बनाओगे तो देखिए आपका जो स्टॉप लॉस आएगा, आपका स्टॉप लॉस ये लेवल के आसपास आएगा। जो स्टॉप लॉस आ रहा है ये 1522 लेवल के आसपास, मतलब यहाँ पे 20-25 पॉइंट के आसपास आपकी स्टॉप लॉस आएगा और ये जो टारगेट आएगा ये 75 पॉइंट के आसपास। तो 1:3 रेशियो पे आप ये स्टॉक के ऊपर 15 दिन का नजरिया लेके शॉर्ट सेलिंग का पोजीशन लेके जा सकते हो। तो दोस्तों ये था हमारी दिग्गज रिलायंस स्टॉक के ऊपर मेरा technical analysis, और ये technical analysis के हिसाब से ये स्टॉक अभी इसी लेवल से नीचे की तरफ जाने के हमको सिग्नल दे रहा है। और देखिए अगर आप उसका शॉर्ट टर्म पीरियड पे भी देखोगे तो दोस्तों 10 मिनट का हिसाब से भी अगर आप देखोगे, देखिए दोस्तों इसी लेवल से ये स्टॉक नीचे की तरफ फिसल चुका है, क्योंकि ये स्टॉक के लिए 10 मिनट कैंडलस्टिक पैटर्न के हिसाब से जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का लेवल आ रहा था ये सपोर्ट का लेवल टूट गया है। और दोस्तों अभी अगर ये स्टॉक रुकेगा ये 1532 लेवल के आसपास ये रुकने की थोड़ा बहुत चांस है, क्योंकि ये स्टॉक के लिए ये लेवल एक छोटा सा सपोर्ट जैसा बिहेव कर रहा है। लेकिन दोस्तों अगर एक बार ये स्टॉक इसी लेवल को क्रॉस करके नीचे की तरफ चला जाता है तो देखिए मेजर चांस है कि ये स्टॉक और 20 पॉइंट के आसपास इसी लेवल से नीचे की तरफ जाएगा। और दोस्तों मैंने ये स्टॉक को आज मेरी intraday पेड सर्विस पे शॉर्ट सेलिंग के लिए सिग्नल दिया था और देखिए हमारा जो शॉर्ट सेलिंग का पोजीशन था ये 37 लेवल के आसपास। तो दोस्तों अगर आप intraday पेड सर्विस ज्वाइन करना चाहते हो तो ये वीडियो के नीचे जो ज्वाइन बटन है वहां पे क्लिक करके आप पेड सर्विस ज्वाइन कर सकते हो। तो दोस्तों ये था रिलायंस स्टॉक के ऊपर मेरा technical analysis. दोस्तों ये वीडियो एंड करने से पहले मैंने आपको और एक चीज़ बताना चाहता हूँ। दोस्तों मैंने सेफ intraday ट्रेडिंग करने के लिए मैंने एक हेजिंग स्ट्रैटेजी निकाला है। अगर आप ये हेजिंग स्ट्रैटेजी के बारे में नहीं जानते हो तो चलिए दोस्तों ये हेजिंग स्ट्रैटेजी के बारे में आप लोगों के साथ शेयर कर लेता हूँ। दोस्तों ये निफ्टी हेजिंग स्ट्रैटेजी के बारे में बताने से पहले मैंने आपको ये ज्वाइन बटन के बारे में थोड़ा बता देता हूँ। देखिए दोस्तों अगर आप ज्वाइन बटन के ऊपर क्लिक करोगे तो आपको मैंने जो जो सारे सर्विस प्रोवाइड कर रहा हूँ उसका डिटेल मिल जाएगा। और देखिए दोस्तों ये ज्वाइन बटन क्या है और इस पे क्लिक करने के बाद आपको क्या मिलेगा अगर आपको पता नहीं है तो दोस्तों मैंने एक वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन सेक्शन पे दिया है, तो आप वो लिंक के ऊपर क्लिक करके ये ज्वाइन बटन के बारे में डिटेल्स पे जान सकते हो। और मैंने स्पेसिफिकली आपको बता देता हूँ ये ज्वाइन बटन के थ्रू आप intraday पेड सर्विस ले सकते हो। और ये intraday पेड सर्विस का रिजल्ट कैसे आ रहा है मैंने ऑलरेडी आप लोगों के साथ शेयर कर चुका हूँ। अगर आप वो रिजल्ट के बारे में नहीं जाने हो तो देखिए दोस्तों यहाँ पे intraday पेड सर्विस का रिजल्ट के थ्रू मैंने जो जो सारे स्टॉक प्रोवाइड कर रहा हूँ ये मैक्सिमम टाइम प्रॉफिट देता है और मैंने महीना में 1999 चार्ज कर रहा हूँ। तो अगर आप ये सर्विस के बारे में डिटेल्स पे जानना चाहते हो तो दोस्तों आप ये लिंक के ऊपर या ये ज्वाइन बटन के ऊपर क्लिक कर सकते हो। तो दोस्तों ये कम्युनिटी टैब के अंदर जो ये लिंक दिया गया है आप उसके ऊपर क्लिक कर सकते हो, नहीं तो ये ज्वाइन बटन के ऊपर क्लिक करके उसके बारे में डिटेल्स पे जान सकते हो। तो चलिए दोस्तों मैंने स्पेसिफिकली आपको निफ्टी हेजिंग स्ट्रैटेजी के बारे में बताता हूँ। देखिए दोस्तों अगर आप एक्चुअली मार्केट पे इनकम जनरेट करना चाहते हो, मतलब अगर आप गैम्बलिंग नहीं करना चाहते हो और स्टॉक मार्केट को एक इनकम सोर्स बनाना चाहते हो तो दोस्तों ये निफ्टी हेजिंग स्ट्रैटेजी को आपको सीखना जरूरी है, क्योंकि ये हेजिंग स्ट्रैटेजी प्योर intraday है और ये intraday पे माध्यम से ये महीना में सारे ब्रोकरेज और लॉस वगैरह जाने के बाद मिनिमम 9 to 15% के आसपास ये रिटर्न दे रहा है। और दोस्तों महीना में 9 to 15% का रिटर्न एक बहुत बड़ा रिटर्न होता है, क्योंकि ये साल पे आपका कैपिटल को डबल से भी ज़्यादा कर देगा। और देखिए स्ट्रैटेजी के माध्यम से मैक्सिमम जो रिस्क आ रहा है वो 3 to 5% के आसपास, वो भी बहुत रेयर सिनेरियो में। लेकिन जनरल जो रिस्क आता है कैपिटल का 1% से कम रिस्क आता है और मैक्सिमम टाइम 2% से लेकर 6-7% तक प्रॉफिट आ जाता है।
इसलिए हम नेट नेट हमेशा प्रॉफिट पे ही रहते हैं। और देखिए जिन लोगों ने स्ट्रैटेजी को लिए हैं और लाइव मार्केट में इस स्ट्रैटेजी के माध्यम से काम कर रहे हैं, उन लोगों का बहुत अच्छा पॉजिटिव फीडबैक आ रहा है। तो दोस्तों मैंने ये स्ट्रैटेजी पे खुद लाइव मार्केट में ट्रेड करके 8 मंथ से ज़्यादा टाइम हो गया, इसका रिजल्ट आप लोग के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो चलिए दोस्तों और एक बार ये रिजल्ट के बारे में आपको बता देता हूँ। देखिए इसी कम्युनिटी टैब के अंदर मैंने हर दिन जब मार्केट बंद होता है ये स्ट्रैटेजी को यूज करके ट्रेडिंग कैसा रहा आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। तो देखिए 2019 मई मंथ से मैंने ये स्ट्रैटेजी को शुरू किया है और देखिए मई मंथ पे ये 18% से ज़्यादा रिटर्न दिया था और जून मंथ पे 17.80 मतलब लगभग 18% के आसपास रिटर्न दिया। और जुलाई पे मार्केट थोड़ा साइडवाइज था, फिर भी देखिए यहाँ पे 13% से ज़्यादा रिटर्न दिया था। और अगस्त मंथ पे अराउंड 16% के आसपास रिटर्न दिया। सितंबर मंथ पे 14.57% का रिटर्न दिया था। दोस्तों पहली बार अक्टूबर मंथ पे स्ट्रैटेजी पे लॉस आया था जो कि 5% के आसपास। और नवंबर मंथ पे आपको पता होगा मार्केट पूरा वोलाटाइल था, एक रेंज के अंदर मूव कर रहा था, फिर भी यहाँ पे 11% से ज़्यादा रिटर्न दिया। और दोस्तों दिसंबर मंथ पे स्ट्रैटेजी 10.61% के आसपास रिटर्न दिया है। और अभी जनवरी मंथ कंटिन्यू चल रहा है। तो देखिए जनवरी मंथ पे मैंने आज तक जो भी सारे ट्रेड किया है, देखिए मैंने यहाँ पे 10 लाख कैपिटल पे दिसंबर मंथ से कर रहा हूँ, तो ये 10 लाख कैपिटल के हिसाब से 31,912.50 के आसपास ही रिटर्न दिया है। तो दोस्तों ये स्ट्रैटेजी बहुत अच्छा काम दे रहा है। और देखिए मैंने ये स्ट्रैटेजी के लिए सिर्फ 6999 चार्ज कर रहा हूँ। और दोस्तों ये स्ट्रैटेजी दोनों साइड वाइज और ट्रेंडिंग मार्केट पे काम देता है। तो अगर आपको इस स्ट्रैटेजी के बारे में डिटेल्स पे जानना है तो देखिए यहाँ पे ऑलरेडी मैंने मेरा व्हाट्सअप का नंबर मेंशन किया है और ये चैनल 8 के अंदर भी मैंने मेरा व्हाट्सअप का नंबर मेंशन किया है। तो दोस्तों आप मुझे व्हाट्सअप के थ्रू कॉन्टैक्ट कर सकते हैं।